वेल्कम बैक टो लाइव वार ट्रस्मिशन आए में होस्त तारिक खान जावेद नाजिन आइटी सेक्टर में हम बात करते हैं टेखनलोजी की और इसकी एहमियत की आज हम बात करेंगे कि वाई डीजिटल ट्रांस्फरमेशन इसने सेसरी कहने का यह मतलब है कि आज कल क्यूं जूरी हो गया है कि जो भी हम कारवार करते हैं बैंकिंग हो परड़क्शन हो टेखनलोजी की कंपनिया हो उसमें डीजिटलाइजेशन क्यूं जूरी है कि हम डीजि स्कूलों की अटेंडन्स है वह डिजिटिलाइजड हो उस से क्या फाइदे होते हैं क्या नुखसानात होते हैं इस पे हम बात करेंगे मेरी जो जाती डिजिटिलाइज़ेशन के सिसले में एक्सपिरियंस हुई अज बैंकर वो ये थी कि जब मैंने बैंकिंग शुरू की उस जमाने में हम लोग कंप्यूटर का इतना इस्नमाल नहीं था तो थे एक्स्टेंड आफ कीरियेटिंग बैलन्स शीट तो हम लोग मैनु कर देती थी पूरी पूरी राद बैटना पड़ जाता था जब मैं यहां से अबु धाबी किया तो पता चला कि जो बैंक खलीज कमर्शिल बैंक था वहां भी अभी तक कंप्यूटराइज़ेशन कंप्लीट नहीं थी तो आला कि मैं एक एकाउंट आफिसर था मेरा काम था काउंट्स को मैंनेज करना और कस्टमर रिलेशनशिप को मैंनेज करना तो और हम लोग सब पढ़े लिखे अच्छे खासे हमारी जो बेसिक क्रिटेरिया थी उदस साल का एक्सपिरियंस और मास्टर्स लेवल की एजुकेशन तो हमें मैं टॉप मैंनेजमेंट नहीं हमसे र है तो आप लोग उनको हेल्प करें तो इस्पेशल हमारी ड्यूटी लगना शुरू हुई रात को बता चला एक बज़े आ जाईए बारा बज़े आ जाईए और यो फाइनल बैलन्स शीट को आप स्टाफ करना तो हम जो ऑफिसर ग्रेट की लोग जाते थे तो हमारे माइनस फ्रेश होता था तो हम जब देखना श्टू करते थे हमें कुछ क्रेटेरिया बताये गए थे उसको हम धून निकालते थे और बैलन्स शीट वो त्यार हो जाती थी उसी दोरा हमारे बैंक गया और जाके अमरीका से किसी बैंक का रेडी मेट पूरा पैकेज खरीद के लिए आया उसकी इंप्रिमेंटेशन में भी हमें काफी मेनत करनी पड़ी कुछ महीनेों लेकिन जब वो हो गया तो वही बैलन्स शीट जिसको बैलन्स करते करते दो बज़े दिन को ऑप्रेशन बंद होता था रात हो जाता था दो दो बज़े रात को फैनल फीगर तयार होती थी वो पता चला कि दो बज़े बैंक बंद हुआ दो बज़े के पांच मिनट पे बैलन्स शीट प्रिंट आउट निकल के आ गया ये थी ट्रांस्फरमेशन और उसका एक तो जो बैनेफिट हुआ हुआ इन टरमस ऑफ इफिशनसी हमने देखा कि स्टाफ की जो रिकॉर्मेंट हो गए हमारी जॉब खतम हो गई तो हम लोगों ने उनको समझाए कि मिया काम बहुत पढ़ा है उनको अपना एसिस्टन बना लिया और उनको मार्केटिंग के लिए भीज़ दिया कि जौब मार्केट से काम लेकर आओ और या रिकवरी पे लगा दिया तो वह प्रड़क्ट अगर ये कंप्यूटर ना होते ये डिजिटाइजेशन ना होता तो दुनिया की जो साथ करोड़ अबादी है साथ अरब अबादी है उसमें शायद दो या तीन अरब अबादी तो सिर्फ बैंकों में काम कर रही होती इतने बैंकिंग ट्रांजक्शन से अगर उसको आप मै कारबार चलनी सकता आप कंपर्टिटिव नहीं रह सकते अब आप इमेजिन कीजिए कि एक बैंक है जो जो कंप्राइजडी नहीं अभी तक वह डे बुक बना रहा है और वह एक दूसरा बैंक जो के डिजिटालाइजड है और कंप्राइजड है वह उससे कैसे कोई में काब दिए और का कि जी आई वांट तो रिमोट ली कंट्रोल और नो वाट स कोईंग आन यहां तो अब आम तोर से अब लगना शुरू है लेकिन हम उस जमाने में भी बाहर से सिस्टम लेकर आए और वो पूरे फैक्टरी में स्ट्राइजिक पॉइंट्स पे लगा दिया और मैं बैट के आराम से रियाद से या खोबर से देख सकता था कि मेरी फैक्टरी में क्या होरा है तो उसी वही वजए है कि आराम से फैक्टरी चलती रहbly नहीं बाहर बड़ी अची रखम कमाता रहा, जब यहां आया तो शुरूर में तो फैक्टरी गया ऐसी शौक था कि भाही ज जब तक मैं जिन्दा हूँ महां जाके बाशा बनता हूँ तो कुछ दिनों के बाद ख्याल आए कि वाई शुड़ आई ट्रेवल अल दे वे फ्रम माई हाउस तू फैक्टरी घर के पास ही एक आफिस ले लिया खरीद लिया और वहां पर मैंने वही सिस्टम जो थे वह लगेवे वहां पर स्टॉल कर लिया वहां से मुझे सब कुछ निजर आता था बिंग इन दा सीटी फाइदा यह था कि हमने और भी वहाँ सारे कारबार कर लिये वहां पर बैटके तो अगर मैं कौरंगी में होता तो वहां पर मेरे जो और कारबार थे राइस वाइस के उनके लिए आना जाना मुझकिल होता तो यह दोर है जना उसके आपको बड़ी असानिया हो गई है बहुत एफिशेंसी हो गई है अगर मैं फैक्टरी में बैठा भी हूँ तो मुझे ना पता चले कि तीसरे फ्लोर पे क्या हो रहा है लेकिन अगर मैं अपने घर पे बैठा हूँ या भी अपने मुबाइल को खोल के देखना चाहूँ अगर मैं फैक्टरी ही चलाता रहता तो कैसे आता है यहां पे मुझे तो हरोत फिकिर होती थी कि उस अगले कमने में क्या हो रहा है कोन आया कोन नहीं किया लेकिन आज इसलिए नहीं है कि अभी मैं अपना मुबाइल आउन करूँगा और यहां आपके क्वालिटी वर्क करता हूँ आप लोगों को गाइड करता हूँ तो यह डिजिडिटाइजेशन का दोर है जो एड़ आपक नहीं करेगा वो तकलीव में रहेगा जो कर लेगा उसके लिए बड़ी आसानी होगी कम्पिटिटिव हो जाएगा यहां पर हम लेंगे एक छोड़ी सी ब्रेक ब्रेक के बाद फिर इंश्याला हाजिर होते हैं वेलकम बाक टो लाइवान ट्रस्मिशन आज इन हम बात करें आई-टी के इंपोर्ड़न्स और आई-टी पे हम बात करें डिजिटिलाइजेशन की इंपोर्ड़न्स को अभी एक आर्टिकल पढ़ा था उसमें कहा कि अगर आप कमरे में 20 लोग हो 20 एक्जिकिटिव हो आम नहीं लोग उसे पुझे कि डिजिटिलाइजेशन का मतलब क्या है तो 20 मुक्तलिफ आंसर आएंगे अभी भी ये लेवर आफ मिसंडेस्टाइनिंग है हर आदमी डिजिटिल को कुछ और ही समझता है मैं एक आप आदमी हूँ मैंने जो कुछ आपको अभी तक बताया है वो एक आप आदमी के बिजिटिलाइजेशन थी किस तर से डिजिटिलाइजेशन ने मुझे हल्प किया तो रेंट रिमोटली फ्रम अबरोड और जो बैलेंशीट वारा तो आपको पता ही है कि वो सारे कुछ जो है आज कम्पीटर पर होता है वो बहुत मावली बात है रिसेंटली डेंवर कंपनी को सेसीपी ने कहा कि जी तारिख मेरे ही नाम गया है वहाँ पर मेरे एमेल से लिंक का वहाँ पर उन्होंने कोड दे दिया है मुझे अगर कोई आदमी इसको नहीं फालो करेगा तो उसके लिए सेसीपी के साथ काम करना मुश्किल हो जाएगा आप दे डोंट एक्सेप एनिधिंग रिटन आउ पेपर उपर खतम है अवाज साथ है आसिफ रियास साब जो के सीओ हैं इंट्रा टेक के रियास साब वर्गों शो साब थैंक यू बारे मच जी रियास साब हम बात कर रहे हैं के वाट इस इंपोर्टन्स आप डिजिटल ट ट्रास्वेशन बेसिकली है तो कंप्यूराज़ेशन का ही एक अध्वांस स्ट्वेड है कि जैसे आज से बीस पत्रिस साल पहले कंप्यूर्टर का इस्तमाल हमारे एडारों में शुरू हो गया और ऐसता आप बढ़ता चला गया लेकिन अब कंप्यूराज़ेशन और डिज जो फ़ांशलज प्रोसेशन या अपकी जो अकांटिंग प्रोसेशन या आपकी जो क्यूर्टर के तरीके है विधिन गराज़ेशन और और इमिल पे हो गए या मॉबाइल पून पे हो गए लेकिन अप डिजिटल इजिटलाइशन का मतलब यह होता है कि आप अपने जो कोर यह जब प्र, अजब ऑफिशू नगर बीजिए अगर आप ही भी अगर आप प्र एक्वाजिए आप मैंधि शोर्सेंटर करें तो अमेनुच्च्चर अथे थीघें। प्रड़क्शन भी कम हो जाएगी, आपकी प्रसिशन भी जादा आजाएगी, आपका टाराउंड टाइम तु मनुफेक्ट्चर अवहिकल, वो भी कम हो जाएगा, तो डिजिटिलाइजेशन इप मीन्स कि आपकी जो कोर फंक्शन हैं, आपकी बिजनस के यापकी, अगर आप गॉर्मेंट पॉट अवी से देखें, तो जो कोर सर्फिसेज हैं, गॉर्मेंट की पॉरिटिजन, वो उनके लिए अगर आप इजी टिकनोजी यूज़ करना शुरू करने हैं, लेकिन मुबाइल अप्लिकेशन हैं, या आपकी कंप्लेंस लाँज करने के तरीके है हैं या एफ आई आर लाँज करने के तरीके हैं, हाई कोर्स या सुपीम कोर्स या जो आपकी सारी लिटिगेशन के प्रोसेज़ हैं, वो अगर तमाम कंप्रिटराइज हो जाएं और लिटिगेंस और जो लाइज हैं, वो भी उनको यूज़ करना शुरू कर लें, आपकी ज के दिन होगें, एक केस की हीरिंग में तो तो यह जो आपकी सफरा अवाम की सहुलत के लिए के तो टौजी कर सकते हैं. रियास साब एक पाकिस्तान में कर्रप्शन का और जो बहुत बड़ा फैक्टर रहा है वो है लैंड रिकॉर्ड की नॉन डिजिटिलाइजेशन इस से में पंजाब ने तो सुना काफी इखनामात लिये हैं और उससे काफी कर्रप्शन कमें होई जो हम पटवारी कल्चर की बा पंजाब गवर्मेंट के एक बच्ची है जो के थोड़ी बहुत पढ़ी लिखी है और कोई आया है उसके बाप है यह दादा है उसको कह रहा है कि यह जमीन दे दो सस्ते में और उसकी कीमत कम बता रहा है वो बच्ची है फोरण वहाँ से कहती कि जी अबू इस इस रिकॉर् पहले बन गया हुआ था और वो अल्दो के बैट इस गवर्मेंट और उसकी मैनेजमेंट जुहें वो तोड़ी प्रफेस्टनल लोगों के रात में रही और उसकी वज़ा से और जिसने भी वो बजाइच के के वो पंजाब गॉर्मेंट की आई-टी मिनिस्ट्री उन बना दिया और वो पंजाब आई-टी बोर्ट में वो साड़े प्रोजेक्स को यह वो लीड किया और वो पंजाब आई-टी बोर्ट का पर इंट्रक्शन रहा प्राइमिट सक्कर से भी बहुत ज्यादा और उनका जो उन कंपनीज को हायर करने का और जैसे आप बात कर रहें कि लैंड रिकॉर्ट को उन्हें कर लिया तो अबिस्टी उससे करप्शन भी कम होगी और फिर जो जमीनों के मालिक हैं उनको भी अभी अगर मेरे पास एक कोई प्लॉट है कहीं पे बाक्स्तान में तो मुझे उसकी वेरिफिकेशन का मुझे तरीका नहीं पता कि मैं किसके जा कि पूछूं के वो मेरे नाम पर है या मैं खरीबना चाहता हूं और कोई क्लेम कर रहा है कि यह फ्लॉट उसका है और मैं वो वारिफाइब नहीं कर पाता हूं अजर मैं वेरिफाइब करने मुझे पता लगता है कि अफनाना एक डेपार्टमें उसकी वेरिफिकेशन कर आप गाड़ी का नंबर उनको बता है तो उसकी आप रिटेज देरता है कि ये गाड़ी किसके नाम पर है कोई गाड़ी चोरी कि तो नहीं है इस तरह की चीजे होंगी तो अबसली उससे करॉप्शन तो जो कम होगी तो होगी लेकिन उससे एक बिजनस इन्वार्मेंट जो वो काफी नेबल हो जाता है कि पीपल आर मोर रेड़ी तो दू दू बिजनस इन्वार्मेंट जो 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 जाए तो हम आप जैसे हम आप लिए तो खौब लगता है कि तमाम लैंड रिकॉर्ड्स डिजिटलाइजड हो और जैसे आप ते गाड़ी की बात की ऐसी एक रिफरे और वो सारे रिकॉर्ड आ जाए तो मैं समझता हूं कि लाखो लाख जो केसेश चलने कोर्ट पे वो खतम हो जाएंगे बहुत सारी जो मुर्डर्स होती है वो नहीं होगी यह जमीन के ओनर्शिप के बात होती है कि किस की है रियास साब की तारिक साब की है उस पर लड़ाई तो कि अगर आप सिफ लाइंड रिकॉर्ड की कि बात करने तो यह तो काफी साल पहले हो जाना चाहिए था जैसे नादरा एक काफी साल पहले बन गया था तो वो सब्सक्राइब को जाना चाहिए था और अब यह बाकी गोर्मेंट्स हैं वो उनको भी लीड देनी चाहिए ब उसको एक इनएबल एंवार्मेंट बेते हैं अब जयसे सीपक रॉजिक चल दे तो उसमें भी अब गवादर में जो जमीने हैं तो वो उसका रिकॉर्ड किसके पास है तो किसके पास जाके बंदा बोले कि मैंने कुई जमीन फरीद ही या या बेट निया बेट निया है जब तक कि आप उस इंडेस्ट्री में या उस पूरे बिजनस प्रॉसस में चंद महीने गुजारना लें तो यू विल भी आलवेज वरी अंशूर के जो आप करने जा रहे हैं वो वाकी सही आपको चीज दिलेगी या साँ आपने गौदर का जिकर किया आपको याद होगा के 2007 और उससे पहले 6-7 फ़र में भी गौदर के बहुत बड़ा प्रपगेंड़ा हुआ था बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ था यहां पे बिगएस फ्रॉड इं रिसेंट हिस्ट्री जब मैं गल्फ में होता था और हम पता चलेगा वो कह देगा कि यह जो आप सामने जमीन देख रही वो मेरी है इस पे मैं ऐसा शंदार चीजें बनाऊंगा कि सिंगापूर भी शर्माएगा और ट्रॉंटो भी शर्माएगा और उस बेसिस पे लोगों ने ले लिये तो बड़े लोगों को नुखसान हो गया उससे बहुत बदनामी हुई पाकस्तान की बहुत लोगों को नुखसान हो गया और अब जो नए तरीके से शुरू किया जा रहा है उसका भी हम नहीं समझते कि को डिजिटल रिकॉर्ड है इसके बेसिस पे कोई सॉलिड डिसिशन ली जा सके और अब जब हमसे लोग पूछ तो यह नहीं समझते हैं कि इतनी ज्यादा वो हॉल करेंगे उतना ज्यादा उनका डिफेंडंस उनके उपर होगी तो यह आद इन फो मेशन शेरिंग कंप।रराजेशन ज्याजिश्न से इन वो ओल्त नहीं हो सके जिए जिसको जो इनकों से जाई हो है वो मिल जाएगी तो उससे अब for example medical records है अब अगर मैं एक शेहर में हूँ कल को मैं दूसे शेहर में जाके अपने बीवच्छों के जाद रहने शू कर देता हूँ वालदेन के जाद रहने शू कर देता हूँ अब मेरे वालदेन की अगर आज के 20 सार पहले medical history है वो मैं अपने साथ करी नहीं करत दे रहे हैं उस prescription की अगर कोई negative impact आता है मरीज के ओपर तो वो उस पे उनको answerable होने चाहिए तो इस तरह के जो सारी इसी तरह जो आपके operations होते हैं काफसरे लोगों के के एक तफा सर्जरी होगी चांद महीने बाद उसी चीज की तबारा सर्जरी की जुरत परती है तो इसका तब यह होगा कि पहली सर्जरी चाहिए नहीं थी लेकिन अब वो सारे डेटा वैलेबल नहीं होता उस फैमली के बाद जो अच्छिट फैमली होती है अचे वेस्ट में होता है सब मेडिकल डेटा क्या सारे रिकॉर्ड होते हैं वेस्टर्न कंट्रीज बेए इसका तो युएस में तो एक बाकाईदा एक लो है मुझे एकली उसका पूरा नाम नहीं पता है एच आइड़ पी-ए के नाम से हेपा कहते है उसको है एक लिए बाकाईदा जो हॉस्पिटल्स है जो प्लेनिक्स है जो मैडिकल क्रेक्शनर एवन जे के जो चैमिस्ट है उनको भी वो तमाम डेटा जो है कि कौन सी मेडिकन उसने किसको दी है किस प्रस्किप्शिन के अगेंस ती है और वो डेटा जिनके पास होता है जिन कमकीश के पास या उनके ओपर पाबंदी होती है कि वो डेटा की कौन सिदेशलिटी को इन्शोर करेंगे वो डेटा मिस्जूस नहों लीक नहों तो वो हैल्ट और इंपोमेशिन प्रोटेक्शन इन 2017 उन्होंने एक प्राइविसी डेटा प्रोटेक्शन के लिए लौ एक बना दिया जिसनी भी कंपनी जे यौरप में काम करती हैं उनके पास अगर प्राइविट डेटा है जर्णल पब्लिक का तो उनको उस डेटा को मेंटेन रखने के लिए उनको प्राइविसी को मेंटेन रखने के लिए क्या-क्या मेजर्स लेने होंगे उस मेजर्स को इंशोर करने के लिए उनका ओड़िट भी हुआ करेगा तो इसलिए जब आप करते हैं तो पर डेटा प्राइविसी भी उसमें आती है और Health Information Protection Act तो यह तो काफी सालों से यानि के यूएस में तो 15 साल हो गया यौरप में 15 साल हो गये के यह कौरमेंट्स हैं और यासाब हमें भी एक कौमेंट सेस्ट से पता है कि जैसे कोई भी केस हो उसकी पूरी हिस्ट्री अगर आपके पास मुझूद हो तो आप बहुत बहुत बहुतर तरीके से इसको डील कर सकते है अगर आपको यह बात पता हो की इस आदमें को कौन-कों से मीडिसिन दिये गए कोण-कों से प्रॉसीजियर इनिस पे किया गया तो अईन्द ही जो आप प्रॉसीजियर करने जा रहे इसे बड़ बड़ी आसान जो जहां तक ये लिबॉटरी रिबॉट्स की बात है, वो तो काफी हमारे प्रावेट इस्टिशिशन्स में पास्तान में, इवन जे के जो बहुत ज़ादा बड़े नहीं है, एक मिडल साइज की लिबॉटरी हैं पास्तान में, उन्हों ने अब ऑन लाइन अपनी हो या चीजी और चीज़ की एक्सेज हो, खर एक्सेज तो अल्लाइन निंग होते हैं, लेकिन जो बैडिकल रिपोर्ट होती हैं, बलड टेस्त हैं या आपको और डिफेंट बॉड़ी पार्ट की सेंपल की टेस्त होते हैं, तो वो रिपोर्ट जह हो इंटरनेट पे वो चाहता हूं, इन्शाला अगली प्रग्राम में मजीद आपसे लेंड करेंगे बहुत सारी चीज़ों को, ये अगर लेंड रिकॉर्ड सारे हो जाएं, मेडिकल रिकॉर्ड हो जाएं, यकीन मानिए हमाई जिन्दगी में बहुत ही खुशगवार तबदीली आ जाएगी, इस के साथ मैं इस सक्षिन से जाएज चाहता हूं.